Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, आपने अपना Score कैलकुलेट कर ही लिया होगा और government की कट ऑफ मैंने आपको बता दी है। all india quota की एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या रह सकती है government medical college की, उसके बारे में एक सेपरेट वीडियो बना दिया है और state wise government medical college की कट ऑफ क्या रह सकती है उसके बारे में मैंने एक वीडियो बना दिया है। वो वीडियो आप चैनल सर्च करके देख सकते हैं कि government की expected cut off state wise और ऑल इंडिया वाइज क्या रह सकती है। अब आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आपके Marks पर आपको कहां पर private medical college मिल सकती है, यानी कि जिस स्टूडेंट के 500 Marks हैं, 450 Marks हैं, 400 हैं, 300 हैं, 200 हैं, 100 हैं और वो private medical college में admission लेना चाहते हैं, क्योंकि government की कट ऑफ तो मैं ऑलरेडी प्रेडिक्ट कर चुका हूं, उस रेंज में वो स्टूडेंट नहीं आ रहे हैं, तो उनके लिए private medical college की कहां-कहां पॉसिबिलिटी है, कितने Marks पर आपको private medical college मिल जाएगा, इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे। राउंड वाइज मैं आपको बताऊंगा कि कौन-कौन से स्टेट में आपको कौन से राउंड में medical college मिल सकती है, कितनी Score पर वो कॉलेज मिल सकती है। उससे पहले मैं आपको एक रूलिंग बता देता हूं। इंडिया में रूल यह है कि जो कैंडिडेट्स जिस स्टेट की डोमिसाइल रखता है उस स्टेट के government और private medical college में admission ले सकता है state quota के तहत। all india quota तो डोमिसाइल फ्री है, all india quota में तो कोई स्टेट का कोई भी कैंडिडेट admission ले सकता है, लेकिन state quota के लिए जो कैंडिडेट जिस स्टेट की डोमिसाइल रखता है उस स्टेट के government medical college और private medical college में admission ले सकता है। ये रूल है अभी डोमिसाइल का। अब कुछ स्टेट ऐसे हैं जो अपने स्टेट में दूसरे स्टेट के कैंडिडेट को private medical college में अलाउ करते हैं। government में तो कोई अलाउ करता नहीं है, किसी भी स्टेट में दूसरे स्टेट का कैंडिडेट 85% के लिए कोई admission नहीं ले सकता, लेकिन कुछ स्टेट ऐसे हैं जो private medical college में अदर स्टेट कैंडिडेट को अलाउ करते हैं, जिन्हें ओपन कोटा कहा जाता है। जैसे कर्नाटका, केरला, तमिलनाडु, आंध्रा, छत्तीसगढ़, त्रिपुरा, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, ये सारे ओपन स्टेट हैं। लेकिन कुछ ऐसे स्टेट हैं जो अपने स्टेट के अलावा दूसरे कैंडिडेट्स को, दूसरे स्टेट के कैंडिडेट्स को private medical college में भी अलाउ नहीं करते हैं, उन्हें क्लोज स्टेट कहा जाता है। जैसे महाराष्ट्र है, एमपी, उड़ीसा, गुजरात, ऐसे काफी सारे स्टेट्स हैं जो दूसरे कैंडिडेट को, दूसरे स्टेट के कैंडिडेट को अलाउ नहीं करते हैं, उन्हें क्लोज स्टेट कहा जाता है। तो आज मैं इस वीडियो में उन स्टेट्स की कट ऑफ के बारे में बताऊंगा जो ओपन स्टेट हैं, यानी कि जिन कैंडिडेट्स के Marks government की जो लेवल है उस पर नहीं आ रहे हैं, उनमें उनका admission नहीं हो रहा है government medical college में, जिनके 500, 400, 450, 300, 350, 200, 250, 100, 150, इस प्रकार से Score आ रहा है उनका, तो उनको कहां कहां पर private medical college की पॉसिबिलिटी है, कौन से राउंड में उनको कॉलेज मिल सकता है, इस विषय पर हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले देख लेते हैं उन ओपन स्टेट्स के बारे में जिनकी कट ऑफ क्या रह सकती है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं केरला स्टेट के बारे में। केरला स्टेट इस साल की सबसे कम fees वाला कॉलेज माना जाता है, स्टेट माना जाता है, यानी कि सेवन लाख से इसकी fees स्टार्ट होती है। सेवन लाख से इसकी fees स्टार्ट होती है केरला स्टेट की। अगर इसकी राउंड वाइज कट ऑफ की बात करें तो first round में 550 कट ऑफ रह सकती है, second राउंड में 525 कट ऑफ रह सकती है और लास्ट राउंड में 450 कट ऑफ रह सकती है केरला स्टेट की, क्योंकि इसकी fees आज की डेट में सबसे कम है। हालांकि ये सात लाख रुपए की जो fees है, ये ट्यूशन fees ये है, ये भी कम नहीं है और इस पे अदर एक्सपेंस लगा के ये टेन लाख पड़ जाता है, लेकिन अगर कंपेयर करें तो टेन लाख से डाउन और कोई कॉलेज की fees नहीं है यहां पर। तो सबसे कम fees वाला स्टेट यही है केरला स्टेट, जिसकी कट ऑफ 450 लास्ट राउंड तक जा सकती है। अब इसके बाद बात करें हम कर्नाटका स्टेट की, यह भी एक पॉपुलर स्टेट है। यहाँ पर भी यहाँ के private medical college में जो नॉर्थ ईस्ट के स्टूडेंट हैं वो काफी जाते हैं, जो हरियाणा, राजस्थान, यूपी, बिहार इस तरह इस तरफ के स्टूडेंट यहाँ पर काफी admission लेते हैं। और इसके अगर राउंड वाइज कट ऑफ की बात करें तो 490, 480, 420, यानी कि first round में 490 कट ऑफ जा सकती है। सॉरी, यहाँ पर 490 कट ऑफ जा सकती है first round में, second राउंड में 480 जा सकती है और लास्ट राउंड में 420 कट ऑफ जा सकती है कर्नाटका स्टेट के लिए। ये कर्नाटका स्टेट के लिए इतनी कट ऑफ जा सकती है first round, second राउंड और लास्ट राउंड में। अब बात करें हम छत्तीसगढ़ स्टेट की, ये भी एक पॉपुलर स्टेट है, ये भी कम fees के लिए जाना जाता है ये छत्तीसगढ़ स्टेट। तो 520 first round में कट ऑफ रह सकती है, 450 second राउंड में रह सकती है और 400 लास्ट राउंड में रह सकती है। तो ये हिंदी भाषी स्टेट है, इसकी वजह से कर्नाटका और केरला की बजाय लोग ज्यादा इसे पसंद करते हैं और fees भी इन्हीं के लेवल की fees है, इसलिए इसकी कट ऑफ इतनी जाती है, लेकिन लास्ट राउंड में इसकी कट ऑफ काफी कम चली जाती है mop up राउंड में। अब बात करें हम त्रिपुरा स्टेट की, तो त्रिपुरा स्टेट नॉर्थ ईस्ट में होने के कारण इसकी कट ऑफ 520 first round में जा सकती है, 540 second राउंड में जा सकती है और 340 जो कट ऑफ है ये जा सकती है, सॉरी 350 कट ऑफ जा सकती है लास्ट राउंड में। ये जो कट ऑफ 540 है ये 440 कट ऑफ है, ये मैंने गलती से 540 लिख दिया है, ये 440 कट ऑफ second राउंड में जा सकती है त्रिपुरा स्टेट के लिए। इसके बाद बात करें हरियाणा स्टेट की, हिंदी भाषी स्टेट है ये भी, 350 कट ऑफ first round की रह सकती है, 240 second राउंड की रह सकती है और लास्ट 200 तक यहाँ पर admission मिल जाता है हरियाणा स्टेट में। अब बात करें हम हरियाणा स्टेट के बाद में उत्तर प्रदेश की। उत्तर प्रदेश के बारे में यहाँ काफी सारे कॉलेजेस हैं, कट ऑफ सबसे डाउन रहती है, यानी कि इंडिया का यही एक ऐसा स्टेट है जिसके अंदर सबसे कम कट ऑफ रहती है। first round की बात करें तो 100 मार्क्स पर कॉलेज मिल जाता है, लेकिन इसकी खासियत यह है कि second राउंड और mop up राउंड में इसकी कट ऑफ बढ़ जाती है। second राउंड में 250 रह सकती है और लास्ट राउंड में 300 रहती है। यहाँ माइनॉरिटी के कॉलेज भी हैं, माइनॉरिटी के कॉलेज काफी कम मार्क्स पर कट ऑफ रहती है इनकी माइनॉरिटी के कॉलेज की। वैसे भी यूपी स्टेट में अभी fees पर काफी कंट्रोल हो चुका है, फिर भी कुछ एक कॉलेज में हिडन fees तो रहती ही है और इसकी जो fees है वो 15 लाख रुपए तक पड़ जाती है। बिहार स्टेट की बात करें तो इसकी भी काफी fees है। बिहार स्टेट की first round में 200 तक seat मिल जाएगी, second राउंड में 170 तक मिलने के चांसेज हैं और 150 तक लास्ट राउंड में मिलने की चांसेज हैं। ये जो दोनों ओपन स्टेट हैं इनमें सभी सीटों पर अदर स्टेट के कैंडिडेट एलिजिबल हैं, यानी कि private की सभी सीटों पर अदर स्टेट कैंडिडेट यहाँ पर एलिजिबल हैं। बात करें हिमाचल प्रदेश की तो यहाँ महर्षि मार्कंडेश्वर एक private कॉलेज है सोलन में। first round की कट ऑफ इसकी 300 रह सकती है, second राउंड की 265 और लास्ट राउंड की 250 कट ऑफ रह सकती है हिमाचल प्रदेश की। उत्तराखंड की बात करें तो उत्तराखंड में fees काफी ज्यादा है, लेकिन यहाँ एक नया कॉलेज है, गौतम बुद्ध नया कॉलेज है, इसकी जो कट ऑफ है वो लास्ट कट ऑफ काफी डाउन जाती है, 250 first round में, second राउंड में 160 जा सकती है और लास्ट राउंड में 150 कट ऑफ जा सकती है। नया कॉलेज है। बाकी जोली ग्रांट जो है ये हाई रैंक पे, थोड़ी सी ज्यादा रैंक पे जाता है, fees ज्यादा है। झारखंड में अगर बात करें तो एक private medical college है और एक Deemed University है टाटा। तो इसकी अगर private medical college की बात करें तो private medical college में 300 पर यहाँ पर first round में, 245 पर second राउंड में और 200 पर लास्ट राउंड में seat मिल सकती है, यानी कि mop up राउंड में seat मिल सकती है झारखंड स्टेट में। अब बात करें नेक्स्ट स्टेट तमिलनाडु, साउथ का स्टेट है और यहाँ पर first round में 420 कट ऑफ रह सकती है, 450 कट ऑफ रह सकती है, second में 280 रह सकती है और लास्ट राउंड में 200 तक कट ऑफ चली जाती है यहाँ पर तमिलनाडु स्टेट में। वेस्ट बंगाल में fees काफी ज्यादा है, इसलिए first round में 110, second राउंड में 130, थोड़ी कट ऑफ ज्यादा चली जाती है और लास्ट राउंड में 125 कट ऑफ रह सकती है यहाँ पर। राजस्थान में second राउंड से अलाउ होते हैं कैंडिडेट, 100 मार्क्स पर कॉलेज मिल जाती है, 100 मार्क्स पर कॉलेज तो मिल जाती है लेकिन fees काफी ज्यादा होती है यहाँ।
अदर स्टेट कैंडिडेट के लिए भी fees काफी ज्यादा होती है, सीटें लास्ट राउंड तक इस स्टेट में बची रहती हैं। इसके बाद में बात करें हम आंध्र स्टेट की, तो आंध्रा में 470 first round की कट ऑफ रह सकती है, 440 second राउंड की रह सकती है, 350 लास्ट राउंड की कट ऑफ रह सकती है। तेलंगाना स्टेट की आंध्रा से ज्यादा कट ऑफ जाती है, 475 first round, 420 second और 300 अगर माने हम तो लास्ट राउंड की कट ऑफ यहाँ जा सकती है तेलंगाना स्टेट में। पौंडीचेरी की बात करें तो first round काफी हाई जाता है, 500 पर जा सकती है, second राउंड 150 पर और 100 पर लास्ट राउंड की कट ऑफ जा सकती है। पौंडीचेरी की भी fees काफी ज्यादा है। तो हमने यहाँ देखा कि जिस स्टेट की जितनी ज्यादा fees है कट ऑफ उतनी ही कम जाती है, कम fees वाले स्टेट की कट ऑफ ज्यादा जाती है यहाँ पर। यही यहाँ पर ये सिस्टम है। अब बात करें Deemed University की, तो Deemed University में fees के अकॉर्डिंग Score कट ऑफ रहती है, यानी कि अगर जिस कॉलेज की fees कम है तो उससे का Score काफी Score पर वो कट ऑफ रहती है इसकी। और जो fees ज्यादा है जिनकी, जैसे किसी की 25 लाख भी है तो क्वालिफाइंग मार्क्स पर भी वो कॉलेज मिल जाती है Deemed University. तो Deemed University की कॉलेज वाइज fees है और वो fees के अकॉर्डिंग ही कट ऑफ इसमें डिसाइड होती है कि कितनी ज्यादा fees है, यानी कि इसमें 10 लाख से स्टार्ट होती है। 10 लाख fees सिम्बायोसिस की है जो वुमेन कॉलेज है, 10 लाख से स्टार्ट होती है वो fees, और 25 लाख, लाख fees सबसे ज्यादा fees है जो कि रामचंद्रा की है, इसके अलावा पुणे की है, डी आर डी वाई पाटिल की, तो इनकी fees काफी ज्यादा है, 25 लाख तक मैक्सिमम fees है Deemed University की। तो ये मैंने आपको बताई है कट ऑफ जो ओपन स्टेट की है, private medical college की है। नेक्स्ट वीडियो में आपको सेमी government medical college के बारे में लेकर के आऊंगा, कौन से स्टेट में कौन सी सेमी medical college है, आ, किस स्टेट में है, कितने उसकी कैटेगरी वाइज कट ऑफ रह सकती है, तो उसके बारे में बात करेंगे। अब मैं आपको बता दूं कि अगर आप Counselling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं, जैसे ओपन स्टेट हो गया स्टेट का या फिर all india quota हो गया, तो इसके बारे में हमने बुक पब्लिश कर दी है। ये बुक आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से भी डाउनलोड कर सकते हैं या फिर हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.in से भी डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे हम आपसे संपर्क कर लेंगे, आप हमारी पेड सर्विस भी ले सकते हैं। तो इनमें अगर जो बुक है उसमें फैसिलिटी की बात करें तो इसमें ओपन स्टेट के बारे में, अदर स्टेट के बारे में, government medical college के बारे में सब कुछ समझा रखा है हमने स्टेट की बुक में। ऑल इंडिया की बुक में चॉइस लिस्ट दे रखी है 23 के लिए कि आपको कैसे चॉइस लिस्ट, चॉइस लिस्ट तैयार करनी है, बॉन्ड डिटेल है, 4 साल की प्रीवियस ईयर की कट ऑफ है, fees के बारे में जानकारी है, Counselling प्रोसेस के बारे में जानकारी है। ये all india quota की बुक के बारे में भी available है, स्टेट की बुक के बारे में भी available है, स्टेट में ओपन स्टेट के बारे में भी सारी इंफॉर्मेशन available है। तो ये बुक मैं सोचता हूं आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगी।
अब बात करें चैनल की, तो अगर आपको ये चैनल अच्छा लगता है तो आप इसको सब्सक्राइब करके रखें, क्योंकि हम नीट रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन, counselling related, admission related, जो भी नीट रिलेटेड अपडेट होगी वो इस चैनल पर अपलोड करते हैं। तो ये चैनल भी आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, आप इसको सब्सक्राइब करके रखें ताकि जैसे ही हम वीडियो डालें आप तक नोटिफिकेशन मिल सके। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक व शेयर भी करें ताकि हर एक स्टूडेंट तक ये इंफॉर्मेशन मिल सके। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए जय हिंद।